So Hello Everyone Guys, यह है CTV Network के Quarter 1 के Results तो आगे यहाँ पर देखते हैं कि इस Share के Results यहाँ पर कैसे आए हैं तो शुरुआत करेंगे हम यहाँ पर इस Share के Total Income से तो यहाँ पर Yearly Basis में जो Income है वो Around 269.95 लाग था जो Quarterly Basis में 266.15 लाग यहाँ पर हो गया है Quarterly Basis में यहाँ पर जो Share की Income है वो यहाँ पर Decrease हुई है और Total Expenses Yearly Basis में 378.84 लाग था जो Quarterly Basis में 367.48 लाग यहाँ पर हो गया है Income के साथ Share के Expense भी Decrease हुए है बात करेंगे Total Comprehensive Income की वो यहाँ पर Yearly Basis में 108.90 लाग था ब्रेकिट में था यानि Loss में था जो Quarterly Basis में 101.83 लाग यहाँ पर हो गया है ब्रेकिट में यानि की अभी भी Loss में गया है और Earnings पर Share Yearly Basis में 0.91 पैसे था अब जो है यहाँ पर Quarterly Basis में 0.84 पैसे होगे ब्रेकिट में है यानि अभी भी Loss में है Overall Analyze करने के बाद देखे Share के Result यहाँ पर बिल्कुल भी अच्छे देखने को नहीं आए अगर आपके पास यह शेयर है तो Next Quarter तक आप इस Share का यहाँ पर Hold करके यहाँ पर देख सकते हैं वेट कर सकते हैं नहीं तो अगर आप इस Share को अभी Sail करना चाहे तो अभी तो फिलाल क ले Sail मत करिए Next Quarter तक के प्रेस्पेक्टिव से Hold करके आप यहाँ पर Sail कर सकते हैं